हेलो क्लास यह हमारा second unit का third topic है storage media format इसके पहले हमने क्या पढ़ा था हमने audio storage की format देखे थे video storage की format देखे थे अब क्या है storage media format इसमें हमें किन चीजों के बारे में पढ़ना है DVD और ISO 9660 क्या होता है ये देखेंगे introduction क्या कहता है storage media का मतलब होता है different mediums that are used for storage of data किसी भी data को store करने के लिए जो अलग-अलग mediums use होते हैं माधियम use होते हैं उसी को हम क्या कहते है storage media कहते हैं these are devices that store application and user information जो application को भी store करते हैं और किसी user की information को भी store करते हैं primary storage media for a computer is internal अब यहां पर एक छोटी सी information है कि जो primary storage media होता है कि computer में आपने कोई application डाउनलोड करी है कोई software install किया है या कोई भी data है वो computer में जैसी enter होता है सबसे पहले कहां जाका store जाएगा वो hard drive में store जाएगा तो यह क्या है इसका primary storage media मैं primary memory नहीं कहा हूँ मैंने primary storage media कहा है अब memory के बारे में बोलेंगे तो क्या होती है ROM और RAM होती है ROM क्या है read only memory और RAM क्या है random access memory तो read only memory क्या है वो हमारे लिए नहीं है वो computer के लिए जिसने computer को बनाया है उसने computer को यह सिखा कर भेजा है कि तुम्हें कैसे operate करना है उसको कुछ instructions दी गई है उसको यह प्रोग्राम बनाया गया है कि इस तरीके से तुम्हें काम करना है तो वो read only memory उसमें हम कुछ भी edit नहीं कर सकते हैं जो company ने उसमें बना कर दिया as it is रहेगा random access memory वो हमारे लिए है उसमें क्या होता है जैसे मैंने आभी कहा कि जो computer का hard drive होता है हर चीज उसमें store होती है तो जब आपको यह application को process करना चाहते है तो वो पहले लोड़ होगर कहां आएगी RAM में आएगी ठीक है random access memory जो की volatile होती है यानि आपको काम कर रहे हैं आपने उसको save नहीं किया है लाइट कट गई तो वो पुरा चला जाएगा और यह भूल जाएगा कि आप क्या काम कर रहेते हैं यह save नहीं करेगा जब तक आपको इसको instruct नहीं करेंगे कि इसको save कीज़ए इसका एक चोटा सा trick है अगर हम RAM में A को उल्टा करेंगे तो वो V जैसा दिखता है तो V का मतलब क्या हुआ वोलेटाइल वो को भी नहीं बना सकते तो वो नॉन वोलेटाइल हो गया तो वहां से यह उट करके इधर आएगा लोड होगा और इसलिए कि जब आप कोई भी काम शुरू करते हैं तो उसको पहले सेफ कर लिजे ताकि आपका डिटा इनकेस अगर आप सिस्टम में काम कर रहे हैं लाइट चली गई आपके पास बैक अप नहीं है या सिस्टम कुछ भी गढ़बर हो जाती है तो आपका डिटा सेफ रहे अब रिमोवेबल ड्राइव इस एनादर पॉपिलर यह तो मैंने आपको छोटी से जानकारी दिया है अब इसी कंटिनुएशन में क्या आएगा कि रिमोवेबल ड्राइव क्या होती है इस एनादर पॉपिलर स्टोरेज डिवाइस दिस कनेक्टेड विद यूस्बी और पै इस अब लग एक एक अशनल डिवाइस को करके डेटा को ट्रांसफर किया जा सकेँ अब टाइप ऑफ स्टोरेज मीडिया क्या होता है CD और DVD CD क्या है, full form है compact disc, is a digital data storage medium that was developed, इसको किस ने developed किया था, philips और sony नाम की company ने 1982 में developed किया था, digital data को store करने का format है ये, और the format was original developed to store, starting में इसको सिर्फ sound recording को store करने के लिए बनाया गया था, लेकिन बाद में इसका usage बढ़ गया, दूसरी दूसरी चीजों के लिए इसको use किया जान परपसा जिसलिए ये प्रोइड किया गया, तो क्या था कि CD, audio CD players was released in October, commercial form में क्या आया कि CD players के साथ अने लग गया ये, October 1982 में, कहां से जपान में, sony company के थू, market में launch किया गया, कि हाँ ये CD player है ले जाईए, आप इसमें music सुन सकते हैं, आप CDs करी सकते हैं, इसमें आपको कु कि युनिवर्सल डायमेटर है कि वह 120 मिलीमेटर की होगी, और इसमें इंचे में भी size लिखा हुआ है, और जब इसमें कि लिमिटेशन था, क्या था कि 700 MB तक का ही data store कर सकते हैं, उसे यदा का data store नहीं कर सकते हैं, इसको क्या कहते हैं, उप्तिकल स्टोरेज मीडिया कहते हैं आप्टिकल मतलब ऐसे डिवाइसे जो की light की थूर, light की जो rays reflect होती है, उससे operate होते हैं, ठीक है, which works on the reflection of light, जब उस डिवाइस के ऊपर light पड़ती है, तो उसको read किया जाता है, it is made up of polycarbonate, plastic, और इसका weight कितना है, 15-20 gram होता है, और इसकी capacity क्या है, ये 74 minutes तक का audio record कर सकता है, औ और अगर MB में कहेंगे, तो 700 MB हो गया, CD क्या है, एक portable storage medium है, इसको कहीं भी easily जाया सकता है, है ना, used to, इसमें record कर सकते हैं, store कर सकते हैं, इसको वापस से play कर सकते हैं, ठीक है, और इसकी working क्या है, कैसे काम करता है, वाइल series are played, they rotate around, जब इसको हम play करते हैं, तो ये जब गूम तो इसमें नीचे की तरफ से एक light reflect होती है, infrared laser light, red color की होती है, जब वो rotate होता है, और इसमें वो light पड़ती है, तो वो उसको read करता है, जब इसमें data है, CD में, उसको read करता है, और आपको display देता है, या अगर उसमें audio है, तो वो उसको आप सुनने लगते हैं, When CD is played, the laser light bounce the light beams on the surface and detect the pits and land, यह कैसे काम करता है कि इसमें कुछ pits होते हैं, और कुछ smooth surfaces होती है, pits का मतलब छोटे-छोटे गड़े कह सकते हैं, छोटे-छोटे-छोटे खांचे होती है, उसमें data store होता है, और जो smooth surface होती है, वहाँ पर data नहीं होता है, तो जब light reflect हो करके pits पर sound को create करता है, जो data उसको आपको audible कर देता है, और जब lands पर पढ़ती है, तो वहाँ पर वहाँ पर वापस से light reflect नहीं होती है, जब pits पर पढ़ती है, तब वह reflect होती है, और आपको sound produce होता है, डीवीडी, digital versatile disk, इसको हम digital video disk भी कहते हैं, यह एक digital optical disk storage format है, optical का मतलब वही जो light से संपर्क में आने पर operate होता है, कब बनाए गया था, 1997 में, philips and sony company मिल कर बनाया था, this medium was, this medium can store any kind of digital data, किसी भी तरे का digital data को store कर सकता है, and is widely used for software and other computer files, as well as video programs, इसमें software स्वगरा रखने का काम आता है, और video programs इसमें आप देख सकते हैं, DVD प्लेयर्स में, and it offers higher storage, इसमें CD के काम में, ज्यादा, storage मिलता है, अब DVD की capacity क्या है, वो यहां पर लिखी हुई है, कि कितनी की capacity होती है, इसका diameter, उसी के बराबर ही रहता है, इसका वेट कितना है, 16 grams, अब यह technology कौन सी हूज होते है, इसमें, DVD आर मेड फ्रॉम 0.6 mm थिक डिस्क of polycarbonate plastic, coated with a thin reflective aluminum layer, two such discs are coated together, from a 1.2 mm double side disc, अब इसमें, जो प्लास्टिक है, उसका हमें कोई उज नहीं है, वो तो safety के लिए लगा जाता है, जो aluminum है, इसमें, aluminum की जो layer होती है, यही है, जिसमें की data को store किया जाता है, ठीक है, अब यह क्या है, 1.2 mm double sided disc, single sided, single layer भी हो सकती है, double layer भी हो सकती है, उसके according, इसमें, data कम और ज्यादा store होता है, इसकी capacity बढ़ाता है, series and DVDs contain digital information, which is represented by binary code, that is combination of zero, zero और one के code उसमें ही काम करते हैं, अब आपको बताए ना, pit or land, यानि की pits or smooth surfaces, तो जो pit होगी उसमें data है, तो वो क्या reflect करेगा, one, और जो smooth surface पे light पड़ेगी, तो वो क्या reflect करेगा, zero, यहाँ कोई data नहीं है, computer हमेशा zero और one के format में, binary में ही उपरेट करता है, तो यह इस तरह से काम करता है, and it produces, वो हमें जानकारी देता है, हमारे readable और हमारे audible format में, it can contain, इसमें 30 times ज्यदा ज्यादा data store कर सते हैं, in comparison of CD, अब थर्ड वाला यह आपके topic में नहीं था, फिर भी, for your information, मैंने यहाँ पर अड़ कर दिया, कि बुरे डिस्क होता क्या है, it is simply known as blu-ray, is a digital, optical disk storage media, यह भी light से ही चलता है, लिकिन इसमें फर्क है, उसमें हम red color की rights use करते हैं, इसमें blue color की होती है, it is designed to supersede the DVD, पहले CD आया, फिर इसका improvement होगे DVD आया, अब DVD से better क्या होगा, तो वो या गया, blu-ray disc, and capable of storing several hours of high definition video, मतलब उससे better quality के, आप इसमें HD quality video से store कर सकते हैं, main use of blu-ray क्या था, is as a medium to store video material को store करने के लिए, and here the name blu-ray represents blue laser, ठीक है, which is actually a violet blue कहते हैं, लेकिन उसका light का reflection है, वो कैसा होता है, violet color का होता है, use to read the disc, जो यह disc होती है, उसको read करने के लिए, यह light का use होता है, कब बना था, 2006 में, किसने बना था, सोनी blu-ray disc association ने, और इसकी capacity क्या है, 25 GB, single layer की है, और 50 GB तब हो जाए कि जब यह double layered होगी, अब ISO 9660 क्या है, जो की 1988 में बना था, ISO का full form है, international organization for standardization, इसमें थोड़ा confusion हो जाता है, क्योंकि, ISO का हमें ऐसा लगता है कि, international standard organization होगा, पर वो नहीं है, इसका full form है, I, फिर O, फिर S, यानि, international organization for standardization, एक ऐसी संस्था, जो standards बनाने का काम करती है, तो ISO 960 क्या है, is a file system for optical disc media, सिर्फ optical disc media के लिए ही है, यानि, CD, DVDs, blu-rays, यह जो है न, यह क्या है, हमारे, यह optical disc है, तो यह सिर्फ इनहीं के लिए है, being published by the international organization for standardization, the file system is considered an international technical standard, क्यों, क्योंकि, जो ISO है, यह international level के standards रिलीज करता है, ISO ने क्या किया, fix standards for the technical storage, उसने standards बनाये, कि किस तरह से informants में data को store किया जाएगा, और यह सिर्फ CD DVD के लिए है, this standard allows you to read the same CD ROM, where you are, whether you are on a PC, अब यह क्या है, standards के फाइदा क्या है, किसी भी तरह के platform पे, यानि, किसी भी तरह के operating system पे, आप काम कर रहे है, आप हर जगे उसको read कर सकते हैं, चला सकते हैं, this standard was written by an industry, जिसका नाम था, हाई सेरा, कब 1988 में, तो यह हमारा storage media format भी complete हो गया, यहाँ पे, thank you, छिसके नाम सकते हो,